दोबी और कुट्टा की कहानी एक बार एक दोबी था जिसके पास एक कुट्टा और एक गधा था। दोनों ने अपने स्वामी को विबिन कारियों में अपने अनूठे व्यक्तिगत तरीकों से सहायता की थी। एक दिन दोबी के घर में चोरों का एक दल गुसाया। कुट्टे में उनकी बात सुनकर चोरों को डराकर और परोसियों को जगाकर शातिर तरीके से भौँखना शुरू कर दिया। चोरों ने जितनी जल्दी हो सके भागने की कोशिश की लेकिन उनी रोप दिया गया और परोसियों द्वारा रंगे हाथ पकड़ लिया गया जो अब अपने घरों से बाहर आ गये थे यह जानना चाहते थे कि कुट्टा देर रात क्यूं भौँख रहा था। शोर और हंगामे के कारण जागने के बाद धोबी अपने कुट्टे के बारे में कम से कम कहने के लिए खुश था और इसलिए उसके परोसी भी थे। बारे में पता था और वे इससे साफधान थे। उन्हों ने कुट्टे की खोच की और उसे घर के बीच में बैठा पाया। पिछी परिस्थितियों के कारण पूरी तरह जाग दया। यह देखते ही चोरों में भाग कर दूसरे घर में लूट पाट करने का फैसला किया। इस बीच गधा यह सब देख रहा था। उसने सोचा कि अगर वर्शोर मचाने लगे तो उसके मालिक को पता चल जाएगा कि उसने चोरों को भगा दिया है। गधा जोर जोर से रेंटने लगा। रात के बीच में अपने गधे के रेंटने की आवाज से दोबी नाराज हो गया। उसने एक छड़ी उठाए और गधे को काले और मीले रंग से पीटा ताकि उसकी रेंकना बंध हो सके। यह सोचकर कि एक अच्छी पिटाई से उसे सब मिलेगा। बेचारा गधा उर्जन में था कि जब गह प्रशंसा और पुरसकार की उमीद कर रहा था तो उसे क्यों मारा जा रहा था और थोड़ी देर के लिए चुप हो गया। उसके सामने हुए द्रिश्य को देखते हुए कुट्ता चुपचाब गधे के पास गया और सह शांती से रह रहे हैं। गधा और कुट्ता कहानी का नयतिक यह है कि आप किसी ऐसे व्यक्ति के हुने का धूंगन करें जो आप नहीं हैं और आपका सच्चा स्वाभाविक स्वाहुना और वह सब कुछ करना जो आपको स्वापा गया है और दूसरों की गतिविद्यों में शामिल होने के लिए स्वन सेवा न करें। गदे और कुप्ते की कहानी की नेतिकता को पड़कर, बच्चे दूसरों की नकल करने के बजाए वास्तब में होने और इसका आनंद लेने के महत्व को समझेंगे, क्योंकि मूल हमेशा सबसे अच्छा होता है। माता-पिता के लिए उगदेश, कुप्ते और गदे की यह छोटी कहानी बच्चों को मानव व्यवहार पर अपनी ग्यान को व्यापत बनाने में मदद करेगी। अपने कहानी पठन सत्र का आनंद लेने के अलावा, बच्चे दूसरों की नकल करने की कोशिश करने के बजाए खुद का सर्वश्रेष्ट संसकरन बनने की कोशिश करते हुए अपना जीवन जीने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा, माता-पिता को बच्चे को गदे और कुटे के सारांच को स्वयन पढ़ने के लिए फ्रोट साहित करना चाहिए, जिससे उनकी पढ़ने की आदतों, ध्यान देने की अबधी और कहानियों के प्रति प्रेम्य सुधार हो। कहानी सुनाना माता-पिता और बच्चों के बीच के बंधन को भी मजबूत करता है, जिससे वे कहानी सुनाने के ऐसे और सत्रों के लिए तक पर रहते हैं। झाल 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